नमस्काल, Home Decor Ideas देशी अंदाज में आप सभी का स्वागत है, आज मैं आपको टी कोस्टर्स और होट पोट स्टैंड कैसे बनाना है, ये दिखाऊंगी, आठ प्रकार के मैं टी कोस्टर्स बनाना सिखाऊंगी, सबसे पहले मैं ये रस्सी वाला दिखाऊंगी आपको, इसके इसको हम एक ग्लू लिया है, फेवी कॉल ले सकते हो, या होट ग्लू गंस का भी इस्तमाल कर सकते हो, इस टाइप से आप ये हम राउंड राउंड लगाएंगे, उसको फेवी कॉल लगा दे जाएंगे और उसको बस थोड़ा राउंड राउंड करते जाना है, इस टाइप से अब और ग्लू गन का भी इस्तेमाल कर सकते हो कि यह स्टेप से मैं लगाती जाओंगी लास में उसका जो पॉइंट है उसको हम अच्छा से पेस्ट कर देंगे इदर इस तरह से आप बड़ा हॉट पॉट स्टैंड भी बना सकते हो यह मेरा चोटा टी कोस्टर हो गया इसको मैं सुखने के लिए रखूंगी यह इस ताइप से मैंने एक छोटा वाला टी कोस्टर बनाया जो अब भी आपके सामने यह मैंने पहले ही बना के रखा था जैसे इस टैप से बनता है और यह होट पॉट स्टैंड आप यूज कर सकते हो आपको जितना भी बड़ा करना उतना कर सकते हो इसको हम पेंट भी कर सकते हैं और एक्रालिक कलर यूज करके मैंने ऐसे ही रखा है आप चाहो तो उसको पेंट कर सकते हो यह होगा पहला टाइप दूसरे टाइप के लिए मैंने ये मेरे पास एक पुरानी जीन्स थी उसका ये गोल आकार का कपड़ा काट लिया है और ये मेरे पास कुछ पेबल्स है जो किसी भी शॉप में मिल जाते जनरल शॉप में अब मैं इस पे ये जीन्स के कपड़े पे हम पेबल्स ये कर देंगे पेस्ट कर देंगे है हम इस तरह से हम उसको फेविकॉल लगा के पेस्ट कर देंगे साइड से सारा एरिया कवर करना है इसी पेबल से एक दम पास पास लगाने है इस टाइप से ये इस टाइप से मैंने सारे पेबल्स पेस्ट कर दिये अब हम इसको सूखने के लिए रखेंगे अभी मैं आपको तीसरा टाइप कहा दिखाऊंगी अभी एक और प्रकार का मैं होट पोट स्टैंड बनाना सिखाऊंगी इसमें मैंने वही जीन्स का कपड़ा मुझे जितना चाहिए था उतना मेजर्मेंट करके ले लिया है काट लिया है मैंने और ये मेरे पास कुछ पत् तरहstein के साथ कनधार बनालिकम यह इसे हई कि उसयरा शवची कर से इसमेह लिया है कि श्मराइं मेरे आसा यह लगी तो सब्सक्राइब लुकाने इसने से उला चोटे बड़े चोटी साइज भी यूज़ कर सकते हो यह काफी अच्छा लगता है और काफी डिफरेंट लूप देता है इस टाइप से आपको बना बनाते जाना है अगर उसको पेस्ट करते जाना है यह देखिए मैंने सारे जो मेरे पास पत्थर थे छोटे छोटे वह सारे पेस्ट कर दिये और अभी यह में सुखणे के बाद आपको बर फिर से दिखाऊंगी अभी हम चलते तीसरे टाइप की तरफ अब यह तीसरे टाइप में मेरे पास यह जो प्लाइवूड का कट किया कार्पेंटर से मैंने कट करके लाई थी है और मेरे पास यह कपड़े है जिसको जामा वर्क किया हुआ है उस पे यह मैंने उसके साइस के काट लिए बस अभी यह उस पे हम पेस्ट कर देंगे यह अभी पेस्ट कर देंगे सारा यह मैंने उसके उपर पेस्ट कर दिया है अभी यह मेरे पर से एक गोल्डन कलर की लेस है वो मैं उसको साइड से लगा लगा दूंगी यह मैंने पेस्ट कर दिया है और आप देख सकते हो यह फैबरिक वाला काफ़े अच्छा लूग दे रहा है अभी मैं चोथे टाइप का आपको बताऊंगी चोथे टाइप के लिए मैंने प्लाय का टुकडा ले लिया है अभी यह मेरे पास कुछ स्टास और क्रिस्टल जिसको बन सकते हैं क्रिस्टल से यह मैं इसके ऊपर पेस कर दूंगी और आपको दिखाऊंगी कि चोथे टाइप का कैसे बनाते हैं कोस्टर तो सब पेस करने से पहले में पहले इसको पैंट कर लूंगी मिरे पासbt यह एक्रेलिक फीविकल कर रहां है यलो अलल जै मैं उससे पहले पैंट कर लूंगी इस टाइप से आप यह डेकोरेट कर सकते हो इस टाइप से मैंने सारे क्रिस्टल्स लगा दिये हैं और यह इस टाइप से दीख रहा है अभी पाच्वे टाइप के लिए मैं आपको बताती हूँ कैसे करना है यह मैंने प्लाइवुड का एक टुकडा लिया हुआ है और यह मेरे पास कुछ बांबू की स्टीक्स है यह इस टाइप से रहती है वो स्टीक जिसको मैंने कट कर लिया है और हाफ आफ कर लिया है अभी मैं बताऊंगे आपको कैसे करना है अभी यह जो स्टीक्स है मैं बस इसके उपर ऐसे पेस्ट करने वाली हूँ अभी पेस्ट करने के बाद आपको दिखाती हूँ को इस टाइप से बस मुझे पेस्ट करना है पेस्ट करके आपको दिखाती हूँ कर इस टाइप से मैंने में सारी स्टिक्स जो है वह पेस्ट कर दीये काफी अच्छा लूप आ है बांबू टाइप लग रहा है यह मेरा बहुत फेवरेट है अभी मैं आपको छेटे टाइप का टी कोस्टर बनाना सिखाऊंगे सिक्स टाइप के लिए मैंने वही प्लाय का टुकड़ा लिया है और यह मेरे पास एक जूट का कबड़ा था उसका मैंने उसके नाब का काट लिया है यह हम पेस्ट कर देंगे इसके उपर फेविकॉन से या ग्लूगन से और फिर मैं उसके उपर छोटा सा पेंटिंग दिखा हाथ हुआ गिलिया है isn't that the फिस टेऩ से मैं फ्र स्कालर एक्रेली कमश्य कर लेके चोटा सा पेंटिंग करته इस टैप्षे करना है फेंटिंग मैं थोड़ाँ सा वार्ली टच्स देना चाहते हुआ वाइट कलर या आप दूसरा कलर भी कोई सा भी चूज़ कर सकते हो इस टाइप से थोड़ा पेंट करेंगे तो थोड़ा अच्छा दिखेगा है इस टाइप से मैंने पेंट कर लिया है काफी अच्छा लोग कर रहा है अब देख सकते हो साथवे टाइप मैं आपको दिखाऊंगी कैसे करना है साथवे टाइप के लिए मैंने यह जो प्राइवुड था अपना है उसको वाइट कलर कर दिया है ताकि अपने दुसरे जो भी रंग हम उसके उपर भरेंगे तो वह अच्छे लगेंगे इसके उपर आप कुछ भी चीडिया बना लेती हूं और फिर उसके उसमें मैं कलर भरूंगी कि इसमें मैं कलर भरूंगी फिर अब कुछ भी डिजाइन डाल सकते हूं मैंने चीडिया का डाला है यह वाले हम आउड़र के लिए भी रख सकते हैं इस टेप से आप पेंट कर सकते हो कुछ भी डिजाइन डाल सकते हो जो आपको अच्छी लगे मैंने एक पंची डाला है और यह थोड़ा सा ट्री का डिजाइन में दे रही हूं काफी अच्छा लूग आता इसससे इस टेप से मेरा पेंटिंग मैंने पूरा कर दिया है इस टेप से लग रहा हो आप कोई सा भी डिजाइन डाल सकते हो अभी आठवे टाइप के लिए यह मैंने बना चुकी हूँ बस वह प्लाय का टुकड़ा लेना है उसको मैंने पेंट कर दिया और साइड से बस वह बंबू का जो स्टीक था उसको आधा कट करके बस मैंने बॉर्डर लगा दिये इस टैप से मैंने छे पीसे स्कर लिए आप देख सकते हैं यह मेरे रोजuvo के रूटिन में काम आता हैं रोज़ के रूटिन के लिए मैं यह उसकरते हुं मजे बहुत अच्छे लगते ही है अब inगे हम नजर डालते हैं जो मैंने एक टाइब के जो आपको टी कोस्टर दिखा है बनाके उस पे देख सकते हैं आप ये होट पॉट स्टैंड बड़ा ये छोटा टी कोस्टर सूख गया अभी काफी अच्छा लग रहा है ये छोटा पेबल ये अजे होट पॉट स्टैंड आप यूस कर सकते हो ये स्टोन का स्टोन का भी काफी अच्छा लोग दे रहा है ये फैब्रिक का फैब्रिक का आप अजे फेस्टिवल के टाइम यूस कर सकते हो ये भी क्रिस्टल का ये भी फेस्टिवल के टाइम या अधर टाइम आप यूस कर सकते हो बांबू का मेरा फैवरेट जूट का भी काफी अच्छा लोग दे रहा है और यह एक्रेलिक पेंटिंग जो आप अउट्डॉर के हिसाब से भी रख सकते हों और यहां मेरा जो रूटीन का है विट बांबू बॉर्डर उन्ली मैंने बॉर्डर पर किया हुआ है काफी अच्छा लग रहा है यह अब देख सकते हों इस टाइप से यह देखें मैं आपको दिखा सकते हूं यह काफी अच्छा सूग गया है और काफी अच्छा लग रहा है यह भी यह अच्छा लूग दे रहा है पेबल्स का भी आपको मेरा यह टी कोस्टर का आइडियास कैसा लगा आप जरूर बताएगा लाइक जरूर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन जरूर दबाएए थैंक्यू सो मच